Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक अपने excess demand and deficient demand chapter से पढ़ने वाले हैं, जो कि सिर्फ ना सिर्फ बुक की नॉलेज से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है बल्कि एक जनरल नॉलेज के लिए भी as a commerce student, as a normal नागरिक भी मैं कहूँगी कि ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए कि हमारी इकॉनमी में ये चीज़ें होती हैं। तो वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं गाइज, वो आज हम पढ़ेंगे जो कि ठीक करने के लिए काम आती है। किसे ठीक करने के लिए? जब हमारी इकॉनमी में Excess demand की सिचुएशन आ जाए, यानी कि हमारी एग्रीगेट डिमांड जो है वो इक्विलिब्रियम लेवल से ज़्यादा हो जाती है, फुल एम्प्लॉयमेंट लेवल पर ज़्यादा हो जाती है, तो अब हम उस डिमांड को कैसे ठीक कर सकते हैं? या फिर हमारी डिमांड जो है एग्रीगेट डिमांड कम हो जाए तो उसे Deficient Demand कहा जाता है, तो उसे कैसे ठीक कर सकते हैं? सो, वही आज हम मेजर्स पढ़ने वाले हैं कि how to correct deficient and excess demand. ठीक है, सो गाइस सबसे पहली चीज आप सबको पता है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो जरूर सब्सक्राइब करिए गाइस, बेल आइकन को प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और यस, नेक्स्ट चीज क्या है, आप अपने डाउट में से youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey पूछ सकते हो। अब गाइस सबसे पहले देखो, हमारे पास Excess या Deficient Demand कुछ भी हो उसको ठीक करने के लिए दो पॉलिसी दी गई है। पहली पॉलिसी का नाम है fiscal policy. क्या नाम है? Fiscal policy. अजीब सा नाम है लेकिन आप लोगों को एज अ कॉमर्स स्टूडेंट पता होना चाहिए fiscal policy. दूसरी पॉलिसी होती है monetary policy. ठीक है, monetary policy तो आपको नाम से पता चल रहा होगा जो मनी से रिलेटेड है, लेकिन fiscal policy जो होती है ये मनी से रिलेटेड नहीं होती, लेकिन फिर भी ये काम में आती है क्या ठीक करने के लिए हमारी excess and deficient demand. Fiscal policy को सेंट्रल गवर्नमेंट रेगुलेट करती है, इसीलिए इसे पॉलिसी ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं, यानी कि गवर्नमेंट इसके ऊपर कंट्रोल करके चलती है। इसके अंदर दो चीजें आती हैं जो गवर्नमेंट के हाथ में होती है। फर्स्ट, गवर्नमेंट की स्पेंडिंग, यानी कि गवर्नमेंट जो खर्चा करती है वो उसे या तो गवर्नमेंट बढ़ा देगी या फिर कम करेगी। खर्चा वो किस चीज़ पर करती है गाइस, जैसे कि रोड बनाना, फ्लाईओवर्स बनाना, हॉस्पिटल्स बनाना, एजुकेशन सेंटर्स बनाना, कॉलेजेस बनाना, ये सारी चीज़ों पर गवर्नमेंट पैसा खर्च करती है। अब ऐसा जब गवर्नमेंट ऐसे पैसा खर्च करती है तो उससे हमारी इकॉनमी में क्या फ़र्क आता है गाइस? जब भी पैसा खर्च किया जाता है तो हमारी इकॉनमी में लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिलती है, लोगों को इनकम जनरेशन होता है और हमारे जैसे ही इनकम जनरेट होता है डिमांड भी बढ़ जाती है, राइट। तो अगर हम लोग एग्रीगेट डिमांड हमारी ज़्यादा है, यानी कि Excess demand की सिचुएशन है, तो गवर्नमेंट अपनी खर्चों को कम कर देती है कि लोगों को इनकम कम हो और लोग कम खर्चे। लेकिन अगर Deficient Demand है, लोगों की डिमांड ही नहीं है, तो गवर्नमेंट अपने इन खर्चों को बढ़ा देती है ताकि लोगों के हाथ में इनकम जनरेशन आए और लोग खर्चा करें। तो पहला जो गवर्नमेंट का वो कहते हैं हथियार, वो होता है गवर्नमेंट का स्पेंडिंग, जिसे हम एक्सपेंडिचर पॉलिसी भी कहते हैं, यानी कि गवर्नमेंट के खर्चे। तो जब भी गवर्नमेंट को लगता है इकॉनमी में पैसा देना है, गवर्नमेंट अपने खर्चों को बढ़ाती है। जब भी गवर्नमेंट को लगता है कि पैसा कम करने की ज़रूरत है, गवर्नमेंट अपने खर्चों को कम करती है। इन अ सेम वे दूसरा हथियार होता है टैक्सेस, जो कि आप सबको पता है। टैक्सेस ज़्यादा लगा देने से लोगों के हाथों में इनकम कम बचती है, जिससे गवर्नमेंट, जिससे लोगों के खर्चने की पावर कम हो जाती है। तो जब भी गवर्नमेंट को लगता है कि एग्रीगेट डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, गवर्नमेंट टैक्सेस बढ़ा देगी। और जब हमारे को मतलब गवर्नमेंट को लगता है कि डिमांड कम हो रही है, लोग कुछ खरीद नहीं रहे हैं, तो गवर्नमेंट अपने टैक्सेस के रेट को कम कर देती है। तो ये गवर्नमेंट के दो मेन हथियार हैं। इसको हम रेवेन्यू पॉलिसी के अंदर लेते हैं, यानी कि टैक्सेस गवर्नमेंट का मेन गाइस रेवेन्यू होता है, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है, सबसे ज़्यादा पैसा गवर्नमेंट टैक्स से कमाती है, राइट। तो गवर्नमेंट को जब लगता है ना कि भैया बहुत लोग खरीद रहे हैं, बहुत लोगों के पास पैसे हैं और हमारी एग्रीगेट डिमांड ज़्यादा हो रही है, गवर्नमेंट टैक्सेस और ठोक देगी, ज़्यादा कर देगी, रेट ऑफ टैक्स का ज़्यादा कर देगी। लेकिन अगर गवर्नमेंट को लगेगा कि भाई लोग नहीं खर्च कर रहे, लोगों के पास पैसा नहीं है, गवर्नमेंट क्या करेगी, टैक्सेस अपने रिड्यूस करेगी ताकि लोगों के हाथ में पैसा बचे, ठीक है। तो ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट के दो हथियार हमने पढ़े। इसके बाद गाइस जो हमारी पॉलिसी है, second policy that is the monetary policy, जो कि मनी से रिलेटेड है। और मनी हमारे देश में कौन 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 मतलब कौन वो करता है कंट्रोल? तो गाइस मनी हमारे देश में आरबीआई कंट्रोल करता है। आरबीआई बोले तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। सो इसे पॉलिसी ऑफ सेंट्रल बैंक भी कहा जाता है, ठीक है। इसके अंदर अगेन इसके दो पार्ट आते हैं, जैसे इसके दो पार्ट थे, इसके भी दो हथियार हैं। पहला हथियार है क्वांटिटेटिव, यानी कि जो क्वांटिटी क्वांटिटी में होता है, ठीक है। अब इसमें गवर्नमेंट के पास जो हथियार होते हैं वो कुछ रेट्स को कम करना, ये सारी चीज़ें हैं। जैसे कि पहला हथियार है बैंक रेट। बैंक रेट क्या होता है? आरबीआई उधार देता है किसे? कमर्शियल बैंक को, यानी कि आरबीआई एक आपको पता है हमारा मेन बैंक है, ये उधार देता है कमर्शियल बैंक को, कमर्शियल बैंक उधार देता है पब्लिक को, ठीक है। ये चीज़ होती है गाइस। अब जब बैंक रेट यहाँ से उधार महंगा मिलेगा तो आगे भी उधार क्या होगा, महंगा जाएगा। तो सबसे पहले बैंक रेट कहते किसे हैं? सो जो भी कमर्शियल बैंक उधार लेता है आरबीआई से, या आप कह सकते हो आरबीआई जो मनी लेंड करता है टू कमर्शियल बैंक, तो उस रेट को हम बैंक रेट कहते हैं। लेकिन ये स्पेसिफिकली लॉन्ग टर्म नीड्स के लिए होता है, यानी कि लंबे समय तक के लिए जो लोन दिया जाता है उस रेट को बैंक रेट कहते हैं, ठीक है। तो अगर हमें लगता है कि इकॉनमी में बहुत ज़्यादा डिमांड हो रखी है और हमें इस पैसे को रोकने की ज़रूरत है, ठीक है, लोग कम उधार पैसा लें, तो हम इस रेट को बढ़ा देंगे, यानी कि बैंक रेट को इंक्रीज कर देंगे, जिससे कमर्शियल बैंक लोन कम लेगा, और लोन अगर कमर्शियल बैंक कम लेगा तो ऑफकोर्स पब्लिक तक लोन कम पहुंचेगा क्योंकि महंगा हो जाएगा। जब आपको पता चलता है गाइस एक लाख रुपए के लोन पर हमें ट्वेंटी परसेंट इंटरेस्ट रेट भरना पड़ रहा है, तो हम डिस्करेज हो जाते हैं कि यार इतना महंगा लोन है, है ना, इतना महंगा इंटरेस्ट जा रहा है। तो वही चीज़ है, जब इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं तो लोग डिस्करेज हो जाते हैं किस चीज़ के लिए, लोन लेने के लिए। तो पहला हथियार तो बैंक रेट होता है। रेपो रेट सेम है गाइस, जो आरबीआई लेंड करता है money to commercial bank for short term needs, तो उस रेट को हम रेपो रेट कहते हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ short term and long term का डिफरेंस है, बाकी दोनों ही केस में उधार आरबीआई देता है किसे, कमर्शियल बैंक को। तो दोनों ही केस में रेपो रेट में भी हम सेम करते हैं। अगर हमें लगता है कि डिमांड बहुत ज़्यादा है, हमें कम करने की नीड है, तो हम इस रेट को महंगा कर देते हैं। और अगर हमें लगता है कि Deficient Demand है, डिमांड हो ही नहीं रही, तो हम इस रेट को कम कर देंगे, ठीक है। उसके बाद है गाइस थर्ड हमारा open market operation. Open open market operation क्या होता है गाइस? एक्चुअल में हमारा आरबीआई आरबीआई आता है मार्केट में सिक्योरिटीज को खरीदने और बेचने, ठीक है। अब जब उसको लगता है कि लोगों के पास बहुत सारा पैसा है तो वो अपनी सिक्योरिटी लाएगा और बेचेगा ताकि लोगों का पैसा उसके पास आ जाए, या कमर्शियल बैंक को बेचेगा कि कमर्शियल बैंक का पैसा उनके पास आ जाए, ठीक है। That is called open market operation, जिसमें आरबीआई क्या करता है, अपनी सिक्योरिटीज या तो बेचने आएगा या खरीदने। अब वो बेचने कब आता है, जब उसको लगता है कि सबके पास बहुत पैसा है, इनसे हमें लेने की ज़रूरत है। खरीदने कब आता है, जब उसे लगता है कि लोग कमर्शियल बैंक इन सबके पास पैसा कम है और मुझे एज अ आरबीआई इन्हें पैसा देने की ज़रूरत है, तब वो खरीदने आता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। इसके बाद गाइस फोर्थ होता है legal reserve requirement. Legal reserve requirement क्या होता है गाइस, जिसे हम लीगल रिजर्व रेशो भी कहते हैं, जिसके अंदर आपको पता है कमर्शियल बैंक को जब उसके पास कोई पैसा जमा होता है तो उसे दो जगह पर एज अ सिक्योरिटी डिपॉजिट करना होता है पैसा। पहला होता है कैश रिजर्व रेशो, जो ये अगर इसके पास हज़ार रुपये की स्पेंडिंग आई गवर्नमेंट के कमर्शियल बैंक के पास, तो ये हज़ार रुपये में से लाइक मानो आप टेन परसेंट हज़ार का, टेन परसेंट हो गया सौ रुपये, सौ रुपये आरबीआई के पास as a cash reserve ratio रखवाता है और सौ रुपये ही मानो S L R, S L R बोले तो स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो, ये होता है जो कमर्शियल बैंक को अपने पास मेंटेन करके रखना होता है कि भाई उसके पास पैसे की कमी ना आ जाए। तो ये हज़ार रुपये में से सपोज करो सौ रुपये कमर्शियल बैंक ने अपने पास भी रख लिए, ठीक है, तो हज़ार रुपये में से सौ गए, हज़ार में से सौ गए, दो सौ रुपये चले गए, अब बचे सिर्फ आठ सौ। तो यानी कि कमर्शियल बैंक सिर्फ आठ सौ रुपये का लोन दे सकता है, राइट। तो हमारे जब भी कमर्शियल बैंक के पास पैसा आता है उसे दो पार्ट्स में उसको बांटना होता है, ठीक है। उसमें से दो रेशियोज निकालने होते हैं, एक जाता है आरबीआई के पास जिसे हम बोलते हैं कैश रिजर्व रेशो, एक वो अपने पास एज अ मेंटेन करके रखता है लिक्विडिटी जिसे हम स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो कहते हैं, ठीक है। अगर अब इसको कैसे यूज़ किया जाता है गाइस, जैसे कि अगर डिमांड बहुत इकॉनमी में ज़्यादा है, ठीक है, और हमें लोन देने की कम नीड है, तो आरबीआई क्या करेगा, इस रेट को बढ़ा देगा, यानी कि इसको भी और इसको भी, सीआरआर को भी और एसएलआर को भी। तो ऐसे केस में अगर मैं ये ट्वेंटी परसेंट हो जाए और ये भी ट्वेंटी परसेंट यानी कि दो सौ रुपये हो जाए, तो हज़ार में से अगर दो सौ यहाँ जमा करा दिए, दो सौ अपने पास जमा कर लिए, तो अब कितने बचे, हज़ार में से चार सौ गए तो छः सौ बचे। तो आरबीआई क्या करता है, जब डिमांड बहुत ज़्यादा होती है इस रेशो को बढ़ा देता है ताकि मार्केट में पैसा सिर्फ कम आ सके, कमर्शियल बैंक लोन सिर्फ छः सौ रुपये का दे सके, ज़्यादा का नहीं। और जब उसे लगता है कि Deficient Demand है, डिमांड तो हो ही नहीं रही, वो इस रेट को कम कर देगा फाइव परसेंट, फोर परसेंट। हालांकि ये जो है इमेजिनरी रेट मैं बता रही हूँ, फॉर एग्जाम्पल के लिए रेट अभी हमारा कुछ और ही चल रहा होता है, समथिंग पॉइंट पॉइंट का भी बहुत फर्क आता है, ठीक है। सो, ये होता है लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट, जिसमें वो छेड़खानी करके दोनों चीज़ों को, Excess demand और Deficient Demand को ठीक कर सकता है। सेकेंड गाइस, ये थे हमारे क्वालिटेटिव टर्म्स जैसे कि बैंक रेट, रेपो रेट, इसके अलावा ओपन मार्केट ऑपरेशन जिसमें purchase and sale of security होता है, and the fourth is legal reserve requirement जिसमें cash reserve ratio and statutory liquidity ratio होता है। इसके बाद आता है गाइस क्वालिटेटिव, जिसमें हम कोई भी मनी वनी में कोई चेंज नहीं लेके आते, जिसमें पहला आता है मार्जिन रिक्वायरमेंट। मार्जिन रिक्वायरमेंट क्या होता है कि अगर आप बैंक के पास गए लोन लेने के लिए और आप बैंक को गिरवी रख रहे हो अपना एक लाख रुपए का सोना, कितने का सोना गिरवी रख रहे हो जिसकी कॉस्ट कितनी है, एक लाख रुपए। बैंक अगर आपको इसके अगेंस्ट लोन दे सिर्फ साठ हजार का, तो क्या आप प्रेफर करोगे? आप प्रेफर नहीं करोगे, क्योंकि अगर आप ये साठ हजार रुपये नहीं चुका पाए तो आपका पूरा एक लाख रुपए जब्त कर लिए जाएंगे, जो कि मार्जिन जो है काफ़ी चालीस हजार रुपये ज़्यादा है, यानी कि एज अ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है चालीस हजार, that is the margin, ठीक है। अगर मैं आपको कहूँ कि आपको एक लाख का सोना रखना है लेकिन आपको सिर्फ नब्बे हज़ार, मतलब नब्बे हज़ार मिल जाएंगे, तो आपको सिर्फ, आपको पता है कि अगर मैं पैसा नहीं चुका पाया तो मेरा सिर्फ दस हज़ार रुपये डूबेगा, क्योंकि नब्बे हज़ार तो मैं बैंक से ले चुका हूँ, राइट। तो जब भी हमारे आरबीआई को लगता है कि मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड हो रखी है और लोगों का लोन कम करने की नीड है, वो इस मार्जिन को बढ़ा के रखती है, ठीक है। और जब उसको लगता है कि लोन लोगों को देने की नीड है, वो इस मार्जिन को कम कर देती है। तो ये मार्जिन रिक्वायरमेंट से भी खेला जाता है। उसके बाद सेकंड है guys moral suasion. Moral suasion में ग-, जो आरबीआई होता है वो कमर्शियल बैंक को, अ, जैसे मीटिंग्स एंड ऑल में उन्हें परसुएट करता है, उन्हें ल-, बोलता है, समझाता है कि हमें लोन या तो कम देने की नीड है जब डिमांड ज़्यादा है, और अगर डिमांड कम है तो हमें लोन ज़्यादा देने की नीड है। तो इसमें जैसे लेटर्स के थ्रू, उनकी मीटिंग्स के थ्रू, उनके सेमिनार्स के थ्रू ये परसुएट किया जाता है, उनको समझाया जाता है कि हमें लोन ज़्यादा देना है या कम देना है। उसके अलावा थर्ड पॉलिसी है guys selective credit policy.
इसमें आरबीआई देखो डिसाइड करता है कि हम लोन इस काम के लिए तो बिल्कुल नहीं देने वाले अभी। जैसे कि अगर एग्रीगेट डिमांड बहुत ज़्यादा होती है तो गवर्नमेंट आरबीआई क्या करता है, सिलेक्टिव क्रेडिट पॉलिसी अपनाता है, जिसमें सिर्फ कुछ पर्पस के लिए लोन दिया जाएगा और कुछ पर्पस के लिए लोन अवेलेबल नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसा वो तभी करेगा जब एग्रीगेट डिमांड ज़्यादा है। और अगर Deficient Demand है, लोग लोन ही नहीं ले रहे, डिमांड ही नहीं है, तो वो क्या करता है, अपनी सिलेक्टिव क्रेडिट पॉलिसी को रिड्यूस कर देता है और सब पर लोन अवेलेबल करा देता है। लाइक समटाइम ऐसा होता है ना कि आपको इन कार्स पर लोन नहीं मिलेगा, सेकेंड हैंड कार्स पर लोन नहीं मिलेगा या थर्ड हैंड कार्स पर लोन नहीं मिलेगा, तो ये क्या होती है, सिलेक्टिव क्रेडिट पॉलिसी। तो आरबीआई जब भी डिमांड ज़्यादा होती है इस पॉलिसी को और स्ट्रॉन्ग कर देता है, लेकिन जब डिमांड कम होती है तो इस पॉलिसी को विड्रॉ कर लेता है ताकि सबको लोन मिले, सब खरीदे, मार्केट में Deficient Demand को दूर किया जा सके। सो, इस तरीके से गाइस ये पॉलिसीज़ को इस्तेमाल किया जाता है इकॉनमी में क्या चीज़ के लिए, Deficient Demand और Excess Demand को ठीक करने के लिए। आई होप आपको ये सारी टर्म्स समझ आई होंगी। अगर फिर भी कोई डाउट है आप मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.